नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य वसुधा आज लेकर आई हूं आपके लिए एक महा उपाय। जी हाँ, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलवीरा। सभी हनुमान चालीसा भी करते हैं, बजरंग बाण का पाठ करते हैं, सुंदर कांड का पाठ करते हैं। माना जाता है कि हनुमान जी के अंदर सभी प्रकार के रोगों से मुक्त करने की ताकत होती है। लेकिन ये उपाय कैसे करना है आज आपको मैं बताती हूँ। हनुमान जी का एक रामबाण उपाय। जी हाँ, अगर आप hanuman bahuk का पाठ करते हैं तो किसी भी प्रकार के जघन्य रोग से आपको मुक्ति मिलती है। अब आप पूछेंगे कि hanuman bahuk है क्या? एक बार स्वामी तुलसीदास जी बहुत ज़्यादा बीमार हुए, उनका शरीर बहुत ही क्षीण हो गया और वो किसी भी प्रकार का कोई भी कार्य करने के लिए सक्षम नहीं थे। उन्होंने उसी पीड़ा के अंदर चवालीस श्लोकों से बने हुए एक पाठ को तैयार किया और उसका गायन किया। गायन में इतना अधिक दुख भरा हुआ था कि जिस करुणा को सुनकर स्वयं हनुमान जी वहां प्रकट हो गए और तभी तुलसीदास जी को ये वरदान दिया कि जो भी hanuman bahuk का पाठ करेगा मैं उसे रोग मुक्त करूंगा। hanuman bahuk का पाठ आप 21 से लेकर 26 दिन तक कर सकते हैं। इसको करने के लिए आपके पास लाल गुलाब, लाल चंदन और इसके साथ में आप लोग आप, अ, चूरमे का भोग बनाइए और भगवान जी को अर्पित कीजिए। साथ में आप तुलसी दल रखना बिल्कुल ना भूलें। ये उपाय आप करके रखिए। आपके परिवार में या फिर किसी ऐसे व्यक्ति को आवश्यकता है जिसको दवाई भी नहीं लग रही और वो बहुत ज़्यादा परेशान है, तो मात्र एक hanuman bahuk के पाठ से उसे रोगों से मुक्ति मिल सकती है। ऐसे ही बजरंग बली के और बहुत सारे उपाय लेकर आऊंगी आपके लिए आपके टीवी चैनल पर, तो देखते रहिए। तब तक के लिए जय मां भगवती।